दोस्तों, आज हम बनाएँगे रोज़ वाले पत्ता गोभी को हरे मटर के साथ बहुत ही सिंपल तरीके से। बनाने में तो बहुत आसान है, बट खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और पौष्टिक है। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने पत्ता गोभी ली है 300 ग्राम के करीब है। इनको मैंने बारीक बारीक पत्ता पतला लंबा लंबा काट लिया है। एक कप मैंने फ्रेश मटर लिए। अब हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे, इसके अंदर डालेंगे दो चम्मच तेल। कम तेल में भी ये सब्ज़ी अच्छी बनती है। तेल गर्म हो जाने पर हम इसके अंदर डालेंगे आधा चम्मच जीरा और थोड़े से बारीक कटे हुए लहसुन। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इससे। तेल को कढ़ाई में फैलाते हुए लहसुन को हम भूनेंगे हल्का गोल्डन होने तक। इससे सब्ज़ी कढ़ाई में चिपकती नहीं है और अच्छे से भुन जाती है। हल्का भुन जाने पर हम इसके अंदर पत्ता गोभी डाल देंगे। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पर हम इनको थोड़ी देर भूनेंगे। हल्का भुन जाने पर हम इसके अंदर डालेंगे ये हरे मटर और साथ में आधा चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक। तो मैं एक चम्मच नमक डाल रही हूँ। साथ में हम डालेंगे दो हरी मिर्च काट कर और अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू लो कर देंगे और इन्हें हम ढककर तीन से चार मिनट तक पकाएँगे। अभी सर्दियों का मौसम है तो इस समय जो पत्ता गोभी बाज़ार में मिलते हैं वो बहुत जल्दी गल जाते हैं। तो बस तीन से चार मिनट तक हम इन्हें पकाएँगे और ये देखिए सब्जियाँ सॉफ्ट हो गई हैं। तो हम इसके अंदर डालेंगे डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक तो हम पहले ही डाल चुके हैं और एक टमाटर काट कर डालेंगे। अब हम इनको थोड़ी देर भून लेंगे। तो देखिए कढ़ाई में बिल्कुल भी सब्जियाँ चिपक नहीं रही हैं। बिना ढके ही हम इन सब्जियों को तीन से चार मिनट तक और भूनेंगे, जिससे सब्जियाँ थोड़ी और पक जाएँ। फ्लेवर के हिसाब से इसमें गरम मसाला पाउडर या सब्जी मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं। तो सब्जियाँ पक गई हैं तो हम इसके अंदर ढेर सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। बहुत अच्छी खुशबू आती है और टेस्ट भी। तो इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम गैस बंद कर देंगे। और ये देखिए पत्ता गोभी और हरे मटर की सब्जी तैयार है। बहुत जल्दी ये सब्जी बन जाती है और बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, एकदम खिली खिली बनती है। दस मिनट में ये सब्जी बन जाती है। फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा नई नई रेसिपी देखने के लिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।